सिक्किम में हालिया राजनीतिक हिंसा के बाद विपक्षी पार्टी सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट के एक सदस्य ने सिक्किम पुलिस पर विस्फोटक आरोप लगाया है। अविनाश याखा नामक SDF सदस्य ने पुलिस पर सत्तारूढ़ पार्टी के लिए काम करने का आरोप लगाते हुए कहा है कि गलत सूचना के आधार पर उन्हें गिरफ्तार किया गया। दरअसल साउथ सिक्किम के सदाम में हुई पथराव की घटना के बाद SKM ने मामले पर एफआईआर दर्ज कराई थी।
सिक्किम पुलिस तो अभी सिक्किम पुलिस नहीं रहा है, वो एक पार्टी का कार्यकर्ता बन चुका है। आपने हर जगह पर देख रहा है क्योंकि सिक्किम में इतना ज़्यादा आपराधिक घटना घट रहे हैं, हर दिन घट रहे हैं, लोग मारे जा रहा है, डॉक्टर को मारा जा रहा है, परिवार के साथ में हिंडने का मुश्किल है अभी। ड्रग का कितना बड़ा आ रहा है डेली न्यूज़ में आप लोग ही कवर कर रहे हैं। तो इस हालत में पुलिस कुछ नहीं कर रहा है, कुछ नहीं देख रहा है, वो खाली देख रहा है SDF SDF हम लोगों जैसा जो विपक्षी पार्टी का लोगों है उसके पीछे लग रहा है वो लोग। वो पुलिस वाले खाली वो विपक्षी पार्टी को देख रहा है, उसको <clears throat> पकड़ रहा है, उसको कानून लगा के वो जेल में ठोस रहा है। बाकी जितना इधर क्रिमिनल एक्टिविटीज हो रहा है उस पर <clears throat> वो आँख कान बंद करके बैठा हुआ है।
अविनाश याखा ने कहा कि जिस दिन यह घटना हुई वे कोविड के लक्षणों से गुजर रहे थे। उसी दिन उन्होंने यांगयांग के एक मेडिकल स्टोर से दवाइयां भी खरीदी थी, जिसका प्रमाण उनके पास मौजूद है। उन्होंने आरोप लगाया कि पुलिस ने अन्य लोगों और मेडिकल स्टोर से इस बात की पुष्टि करने के बावजूद उन्हें गिरफ्तार किया। उन्हें यांगयांग थाना में रैट टेस्ट के बहाने साथ ले जाया गया और जेल में डाल दिया गया। बाद में नामची ले जाकर जब आरटीपीसीआर कराया गया तो संक्रमण की पुष्टि हुई। उसके बावजूद पुलिस ने पाँच दिन के लिए ठंड के बीच उन्हें अंधेरे सेल में डाल दिया। यहाँ तक कि उनके स्वास्थ्य की भी किसी ने सुध नहीं ली और उन्हें मरने के लिए छोड़ दिया गया।
नौ तारीख मैं खुद बीमार था, यांगयांग के एक दवाई दुकान से मैंने दवाई लेके गया था और दिन में मेरा <clears throat> पास में शादी का वाले कार्ड पहुंचाने वाले मेरा <clears throat> बहन लोग भी आए थे, वो है। और यांगयांग बाज़ार के एसएचओ को पता था और वहाँ का आई भी यांगयांग का है, वो भी उसको भी पता है। यांगयांग में सीसी कैमरा है, उस कैमरा में भी कैद है। मैं सुबह दवाई दुकान तक आया, वहाँ से सीधा मैं घर लौटा और मेरे पास भी मेरा घर में भी सीसी कैमरा फुटेज है कि मैं कहाँ कितने बजे बाहर निकला, कितने बजे अंदर आया, वो सब रिकॉर्डेड है। ये सब मैंने बताया उन लोगों को जो मुझे अरेस्ट करने आया था, उन लोगों को भी मैंने बताया, विस्तार में बताया कि मैं ऐसे ऐसा था। वो, वो उस दिन यांगयांग का एसओ भी आया था, उसको भी मैंने बताया, आपको मैंने बताया था मैं नहीं था, फिर मैं कैसे जाऊँ, मुझे कोर्ट का वो दीजिए बोल के मैंने उनको बोला, लेकिन वो लोग बोला कि कोऑपरेट कीजिए, कोऑपरेट कीजिए, ये कुछ नहीं होगा, आठ रेट टेस्ट करेंगे उसके बाद आपको छोड़ देंगे करके मुझे घर से उठा के ले गया। लेकिन उन लोगों ने रेट कुछ कुछ नहीं किया, सीधा नामची ले जाके आरटीपीसीआर टेस्ट किया, उसके बाद जोरथांग कोर्ट पहुँचाया, उसके बाद सीधा मुझे बुमटार लग भेज दिया।